देश में कई राज्यों में लंपी वायरस का कहर तेजी से फैल रहा है। राजस्थान, हरियाणा, गुजरात के बाद मध्य प्रदेश में भी वायरस ने दस्तक दे दी है। वहीं ALIRAJPUR जिले में भी लंपी वायरस से दो मवेशियों की मौत से हड़कंप मच गया है। जोबट विकास खंड के ग्राम भानपुर में लंपी वायरस की पुष्टि हुई है, जहां एक किसान के यहां दो पशुओं की मौत हो गई। सूचना मिलने पर पशु विभाग की टीम मौके पर पहुंची और अन्य पशुओं की जांच की जा रही है। वहीं पशु विभाग द्वारा गांवों में टीकाकरण अभियान और लगातार मॉनिटरिंग की जा रही है। जोबट पशु विभाग के सर्जन ने लंपी बीमारी को लेकर किसानों से अपील की है। वहीं ALIRAJPUR कलेक्टर राघवेंद्र सिंह ने लंपी रोग के मद्देनजर प्रतिबंधात्मक आदेश जारी किए हैं, जिसमें पशु विभाग के अधिकारी कर्मचारियों के अवकाश पर तत्काल प्रतिबंध लगा दिया है।
लंपी स्किन डिसीज़ जो है ये आ, हमारे मध्य प्रदेश में लगभग पिछले महीने से ही चल रहा है और हमारे ज़िले में विकासखंड जोबट में कल की जो जो स्थिति है उसमें डॉक्टर डुडवे द्वारा निरीक्षण वो निरीक्षण किया गया था, जिसमें दो पशु मर गए ऐसा बताया गया था और फिर बाकी वहाँ पर जो दो पशु और बीमार थे उनमें हमने लक्षण पाए। आज भी हमने दौरा किया और वहाँ पर उचित उपचार किया, तो उनके लक्षण के आधार पर जो है वो लंपी स्किन रोग ही लग रहा है। प्रारंभिक तौर पर जो विभाग के जो निर्देश हैं उस निर्देश के मुताबिक हम लोग कंटिन्यूसली जो है मॉनिटरिंग कर रहे थे, लेकिन हमारे जोबट विकासखंड में जो है इस रोग का उद्भेद हुआ है। हम कोशिश कर रहे हैं कि जो बीमार पशु हैं उनका जो उपचार है कंटिन्यूसली जारी कर मतलब कर रहे हैं एवं जो निर्देश हैं शासन के उसके मुताबिक रिंग वैक्सीनेशन के निर्देश प्राप्त हुए हैं। तो जो जिस गांव में भी रोग का उद्भेद होता है वहां पर हम उसके गांव के चारों चारों तरफ या वैक्सीनेशन कर दें ताकि बीमारी का वो उद्भेद और न फैले बीमारी क्षेत्र में, ये हम कोशिश पूरी तरह से कर रहे हैं। वर्तमान में हमारे पास वैक्सीन जो प्राप्त हुई है लगभग दस हज़ार डोज प्राप्त हुए हैं, जिसमें हमने पिछले मतलब एक दो दिनों से जो है छः सौ डोज लगाए हैं एवं आसपास में जो जोबट के आसपास में जो कुछ अधिक पशु हैं जिनके पास पशु बड़े पशुपालक कहना चाहिए, तो वहाँ पर हमने इसकी गंभीरता को देखते हुए प्रारंभिक वैक्सीनेशन ये एल एस डी का वैक्सीनेशन करवा दिया है। कुछ में अभी आज शाम को भी करेंगे, इसी बात हुई हमने करी है संबंधित पशुपालकों से। इस प्रकार से हम इसको कंट्रोल करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं सर। हाँ, यह यह बीमारी मुख्य रूप से जो है एयरबोर्न एयरबोर्न मतलब हवा से फैल रही है एवं मुख्य रूप से इसमें पशुओं के जो मच्छर वगैरह होते हैं जिनके माध्यम से एक दूसरे को काटने से फैलती हैं। इसलिए इसमें हम मॉनिटरिंग भी कर रहे हैं एवं पशुपालकों को मैं अपील कर रहा हूं कि वो अपने पशु शेड पे सुबह शाम जो है धुआं करें। धुआं करने से बीमारी एक पशु दूसरे पशु ना फैलेगी, ऐसी कोशिश रहेगी। और किसी भी प्रकार का क्षेत्र में कहीं भी किसी भी प्रकार का पशु बीमार होता है तो तुरंत हमारे जो विभागीय अमला है, जिसमें सात लोग विकासखंड स्तर पे विभिन्न क्षेत्रों में उप केंद्रों पे काम कर रहे हैं।